Hello friends, आज हम ये खूबसूरत सा पैटर्न सीखेंगे। देखिए कितना खूबसूरत है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। इसे आप मोटे सिलाई से बनाइएगा, ये बेहद खूबसूरत दिखाई देगा। और आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे, चाहे gents sweater में डालिए, लेडीज़ कार्डिगन में, जैकेट में, कोटी में डालिए, बच्चों के sweater में डालिए, ये बेहद खूबसूरत दिखाई देगा। देखने में ये कठिन दिखाई दे रहा है, लेकिन ये बहुत ही आसान डिज़ाइन है और bigeners भी इसे आसानी से बना सकते हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए तीन के मल्टीपल में, तीन के गुने में आप कितने भी फंदे ले सकते हैं और दो फंदा एक्स्ट्रा लीजिएगा ताकि डिज़ाइन आसानी से सेट हो जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने ग्यारह फंदे लिए हैं, तीन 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 और दो फंदा एच के लिए। तो ये डिज़ाइन का डिज़ाइन पहले ही लाइन से स्टार्ट हो जाएगा। तो यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा लीजिएगा। तो ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से तो पहला फंदा या तो आप सीधा बुन लीजिए या फिर स्लिप कर लीजिए। तो पहला फंदा बुनने के बाद नेक्स्ट तीन फंदे लेंगे। अब अगले तीन फंदे लेंगे, एक दो तीन, और तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से हम तीन फंदा बनाएंगे। एक हो गया, फिर उन सिलाई में से चढ़ा के वापस दूसरी तरफ ले जाएंगे और इन्हीं तीनों में एक और फंदा। तो तीन से हमने तीन फंदे बना लिए। अब इसे हम गिरा देंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदे लेंगे, एक दो तीन, और तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से तीन से तीन फंदा बनाएंगे। एक दो और तीन, तीन से तीन फंदा बनाया, इसे गिरा देंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदे लेंगे और इनसे तीन फंदे बनाएंगे। एक हो गया, फिर ऊन चढ़ाकर वापस दूसरी तरफ ले जाएंगे और इन्हीं तीनों से एक और फंदा बना लेंगे। तो हमने तीन से तीन फंदे बना लिए। अब ये लास्ट फंदा है, इसे हम सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा ये पहला लाइन कंप्लीट होता है। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। अब ये डिज़ाइन का इम्पोर्टेंट लाइन है, इसे बेहद ध्यान से देखिएगा वरना आपका डिज़ाइन नहीं बन पाएगा। तो अब देखिए, ये पहला फंदा एज स्टिच है, इसे लेंगे और इस डिज़ाइन से पहला फंदा, ये तीन तीन का है जो हमारा डिज़ाइन बना है, तो इस डिज़ाइन का पहला फंदा लेंगे और इन दोनों को हम आपस में ट्विस्ट कर लेंगे। ध्यान से देखिएगा, इसे हमें ऐसे ट्विस्ट करना है। ट्विस्ट किया और फिर हम इन तीन फंदों को उल्टा बुन लेंगे। एक दो, ये दो हम फंदे जो हमने ट्विस्ट किए थे और एक डिज़ाइन से फंदा, तीन फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे। अब ये डिज़ाइन का लास्ट फंदा रह गया है और ये दूसरे डिज़ाइन का पहला फंदा, इन दोनों को हम आपस में ट्विस्ट करेंगे। देखिए ऐसे दाहिनी सिलाई को डिज़ाइन के में ऐसे डाल दीजिए। दाहिनी सिलाई को ऐसे ऊपर की तरफ से ले जाएंगे और ये जो हमारा लास्ट फंदा था इसको ऐसे पीछे की तरफ से ले जाके ऐसे ट्विस्ट कर देंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदों को हमें उल्टा बुनना है। ये दो फंदा जो हमने ट्विस्ट किया था और ये डिज़ाइन का मिडिल फंदा, इन तीन फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। अब फिर डिज़ाइन का लास्ट फंदा रह गया, तो डिज़ाइन का लास्ट फंदा और दूसरे डिज़ाइन का फर्स्ट फंदा, इन दोनों को हमें आपस में ऐसे ट्विस्ट करना है। ट्विस्ट किया, फिर तीन फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए दो फंदे रह गए, डिज़ाइन का लास्ट फंदा और एज स्टिच, तो इन दोनों को हम आपस में ऐसे ट्विस्ट कर लेंगे और फिर इन दोनों फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा दूसरा लाइन भी कंप्लीट होता है। अब हम आ जाते हैं सामने की तरफ। देखिए हमारा डिज़ाइन बनना स्टार्ट हो गया है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो फिर से देख लीजिए, पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदा लेंगे, एक दो तीन, तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से तीन का तीन बनाएंगे। एक हुआ, ऊन चढ़ाया, ये दूसरा हुआ, फिर इसी में एक और फंदा, तो तीन से हमने तीन फंदा बना लिया। अब इसे हम गिरा देंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदे लेंगे, एक दो तीन, तीनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से हम तीन से तीन फंदा बनाएंगे, एक दो तीन, तीन फंदा बनाया, इसे गिरा देंगे। अब नेक्स्ट तीन फंदे लेंगे और बैक लूप से तीन से तीन फंदा बनाएंगे। एक बनाया, ऊन चढ़ाया, दो, और इसी से एक और फंदा, तो तीन से तीन फंदे होंगे। ये लास्ट फंदा एज स्टिच, इसे हम सीधा बुन लेंगे। देखिए डिज़ाइन बनना शुरू हो गया। देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन है। फिर हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में, डिज़ाइन का दूसरा लाइन। अब देखिए एज को और डिज़ाइन के पहले फंदे को हमें आपस में ट्विस्ट करना है। दोनों को ऐसे ट्विस्ट किया, ध्यान से देखिएगा, ऐसे ये इसे हम ले आएंगे और फिर तीन फंदों को उल्टा बुन लेंगे, एक एज का फंदा और दो डिज़ाइन का फंदा। तो ये तीन फंदे हो गए। लास्ट में देखिए फिर हमारे डिज़ाइन का लास्ट फंदा रह गया है, तो इस लास्ट फंदे को और दूसरे डिज़ाइन के फर्स्ट फंदे को, इन्हें हमें आपस में ट्विस्ट करना है। देखिए ध्यान से देखिएगा, इस तरह हम इसे ट्विस्ट करेंगे, फिर तीन फंदा बुन लेंगे, एक दो तीन, तीन फंदा बुना, लास्ट फंदा फिर रह गया, तो लास्ट फंदे को, डिज़ाइन के लास्ट फंदे को और अगले डिज़ाइन के फर्स्ट फंदे को हमें आपस में ट्विस्ट कर देना है।
ऐसे ट्विस्ट किया, फिर तीन फंदे को हम बुन लेंगे, दो ट्विस्ट किया हुआ फंदा और ये डिज़ाइन का मिडिल फंदा, तो तीन फंदों को बुन लिया। अब लास्ट में फिर दो फंदे रह गए, एक डिज़ाइन का फंदा और एक हमारा एज स्टिच। तो इन दोनों को हम आपस में ट्विस्ट कर लेंगे। ट्विस्ट किया और फिर दोनों को उल्टा बुन लेंगे। तीन फंदों का और दो लाइन का ही ये डिज़ाइन है। डिज़ाइन बेहद खूबसूरत है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe and thanks for watching.